सियासी घटनाक्रम का विलन कौन, कसूरवार किसे आखिर ठहराया जाए? ग्राफिक्स के जरिए अजय माकन प्रभारी बनाए जाने के बाद राजनीतिक फैसलों को लेकर गहलोत से पटरी बैठी ही नहीं। अजय माकन पर्दे के पीछे रचा अशोक गहलोत को सीएम पद से हटाने का खेल। प्रभारी होने के नाते फीडबैक रिपोर्टों में पायलट को सीएम बनाने की वकालत उन्होंने की। 2023 के चुनाव में गहलोत के नेतृत्व में सरकार रिपीट नहीं होने की रिपोर्ट अजय माकन ने दी। प्रभारी बनाए जाने के बाद राजनीतिक फैसलों को लेकर नहीं बैठी गहलोत से पटरी, ये एक बड़ा घटनाक्रम। पर्दे के पीछे रचा अशोक गहलोत को सीएम पद से हटाने का खेल, सियासी घटनाक्रम का विलन कहा जा सकता है कि अजय माकन यहां नजर आ रहे हैं। प्रभारी होने के नाते फीडबैक रिपोर्टों में पायलट को सीएम बनाने की बात उन्होंने कही। 2023 के चुनाव में गहलोत के नेतृत्व में सरकार रिपीट नहीं होने को लेकर रिपोर्ट आलाकमान को सौंपी। प्रभारी बनाए जाने के बाद राजनीतिक फैसलों को लेकर गहलोत से उनकी पटरी ही नहीं बैठी। सियासी घटनाक्रम का विलन ग्राफिक्स के जरिए आपको हम बता रहे हैं। अजय माकन एक तो एक तरह से एक दृष्टिकोण से देखा जाए तो माने जा सकते हैं, क्योंकि जिस तरह से आलाकमान को अब शांति धारीवाल किस तरह से विलन साबित हो सकते। गहलोत की पटकथा के मुख्य किरदार शांति धारीवाल विधायक दल की बैठक में नहीं जाने के लिए विधायकों को लामबंद उन्होंने किया। आलाकमान के नजरिए से विलन ये साबित हो रहे हैं। विधायकों को एकजुट कर आलाकमान के सामने रखवाई शर्त। शांति धारीवाल आलाकमान के भेजे दूतों को आखिरी तक अंधेरे में रखा। गहलोत की पटकथा के मुख्य किरदार सबसे पहले दिखाई आलाकमान को आंख। आलाकमान की आंखों में इस वक्त खटक रहे हैं कहीं ना कहीं। विधायक दल की बैठक में नहीं जाने के लिए विधायकों को लामबंद किया। हालांकि उन्होंने सफाई दी है, साफ तौर पर उन्होंने सचिन पायलट पर निशाना साधा था अब से कुछ देर पहले। विधायकों को एकजुट तो आलाकमान के भेजे दूतों को आखिरी तक अंधेरे में रखा। ये तमाम जो फैक्टर्स हैं, तमाम जो बिंदु हैं, ये कहा जा सकता है कि संभावित तौर पर विलन बनाते हैं शांति धारीवाल को। हालांकि तथ्यों के आधार पर ये चीज़ नहीं कही जा सकती, लेकिन संभावित तौर पर ज़रूर जो घटनाक्रम घट रहा है उस आधार पर हम आपको ग्राफिक्स के जरिए ये बता रहे हैं।